हलो फ्रेंट्स, वेलकम टू मैं चैनल, मैं रोक्टर इतुजन, मैं एक हुमेपथिक कंसल्टेंट हूँ और आज में जिस टॉपिक पे आपसे बात करने वाली हूँ वो है मोलेन ओईल मोलेन ओईल इयर डॉप तो हुमेपथिक काई काफी फेमस इयर डॉप है जो कि आपके कान के लिए बहुत बैनिफिशल है तो आज मैं इसी के बैनिफिट्स और यूज़स बताने वाली हूँ और इसको कैसे यूज़ किया जाता है वो बताने वाली हूँ तो चली शुरू करत है मूलेन ओईल के बारे में तो मूलेन ओईल जो है वो बर्बैस्कम प्लांट से बनी हुई मैडिसिन है जो कि एर डॉप की तरह यूज़ की जाती है होमेपथिक में और आपके किस चीप के सिम्टम्स होते हैं जो कि बहुत एफेक्टिव होती है कान के लिए तो यहां पर आपको अगर कान में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा हो वो किसी भी वज़य से हो चाहे कान के अंदर दाने फुंसियां होगी हो पोड़े हो कान में बैट ज़्यादा जम गया हो या फिर कान में बहुत ज़्यादा मवाद आ रहा हो मतलब कि पस्फॉर्मेशन हो रहा हो ज तो उसको सुखा के और आपके कान को बिल्कुल क्लीन और दर्द रहित कर देता है तो बुले नुवाई काफी एफेक्टिव होता है अगर किसी वी वजह से आपको बहरा पन हो रहा है धीरे धीरे ऐसा लग रहा है कि आपको सुनने की शमता कम होती जारी है तो धीरे अगर दे रहे हैं तो वहां पर भी अगर आप रेगुलरली मुलेन ओईल यूज करते हैं तो बहुत effective medicine होती है धीर धीरे आपके चुरने की चंता को ये बढ़ा देता है और भी कई सारी चीजों में effect होता है जैसे कि अगर आपको कान में बहुत ज़्यादा सूजन आ गई है स्वैलिंग हो गई है जिसकी वज़े से आपको अंदर के सासथ बाहरी साइड भी आपको सूजन दिखाई दे रही है कई लोगों को गाल पे इधर साइड में सूजन आना शुरू हो जाती है तो यहां पर भी अगर आप मुलेन ओईल के directly medicine लेके आप इसमें थोड़ा सा ओईल या फिर glisten मिलाके हलकी हलकी मसाज देते हैं तो यह सूजन को कम कर देता है और दंध में अराम देता है और अगर आपको इसके साथ में खासी हो रही है अगर आपको bronchitis हुआ है अस्तमा हुआ है और चेस्ट में बहुत ज़़ादा stiffness और स्वैलिंग टेप की फील हो रही है और उसकी करणा आपको खासते खासते बिल्कुल बहुत परिशानी हो रही है बिल्कुल खासी रुखी नहीं रही है तब भी इसको externally यूज किया जाता है मसाज की तरह हलकी मसाज देते रहेंगे अगर दिन में दो तीन बर तो आपको खासी आना बंद हो जाती है तो बहुत उसको दिन में 2-3 डॉप दिन में 2 बार डालते हैं सुबह और शाम तो आप 3-3 डॉप दो डॉप डाल के उसको कॉटन लगा के बंद कर दीजे कान को और फिर शाम को हलका सा क्लीन करके फिर से डाल लीजे तो इस तरीके से अगर आप कंटियन यू डालते हैं तो आपकी पर अधिसन्स को गयाप रखते हैं तो आपको कभी भी बच्चों को रात में भी अचानक से दर्ध बहुत जल्दी कभी भी हो जाता है और ठंड के दिनों में कई बहुत जल्दी हो जाता है कई बार बारिश में पानी डाख चले जाने की वज़े से हो जाता है सुजन हो जाती ह कई बार फुंसियां हो जाती है कान में, कई बार खीड़े चले जाते हैं कान में, तो बहुत सारी चीज़ें होती, जहां पर एर ड्रॉप हमेशा ज़ुरत लगती है, और मुले नॉय, इन सभी चीज़ों में बहुत एफेक्टिव होता है, कान की सुज़न को कम करता है, कान के बहने, आपके लिए बहुत ज़ादा जो लोग को देखा है, कि बचपन से बच्चों की कान में छेद है, जिसकी वज़े से मवाद बहता रहता है, तो ये वहाँ पर कान की मवाद को तुरन सुखा देता है, और खतम कर देता है मवाद बना और स्वैलिंग को भी खतम कर देता है तो यह बहुत effective medicine है आप इसको use कर सकते हैं अपने घर पे रख सकते हैं और बहुत effective होती है और आप लोगों को ज़रूर यह benefits मिलेंगा मैंने कई अच्छे results देखें कई treatment किये हुए है इससे जहां पर पका बच्चों के लिए सबी के लिए तो चलिए आज का वीडियो आपको कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को like करके share करके और साथी साथ comment करके जरूर बताईएगा और साथी साथ मेरे चैनल को subscribe करना ना भूले क्योंकि अगर आप bell button को press करना नहीं करेंगे तो तो मेरे ऐसी ही नए वीडियो के नोटिफेकिशन्स आपको नहीं मिलेंगे और मेरे लाइप लेने के वीडियो के भी नोटिफेकिशन्स आपको नहीं मिल पाएंगे तो अगर आप चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें आज के लिए दना ही, कल फिर मिलते हैं, सभी को गुद्बाय, थेंक यू